इस वक्त की कुछ खास खबरों का तापमान 44 डिग्री सेलसियस के आसपास दर्ज होने की संभावना है और यूपी में भीशड गर्मी का दौर चल रहा है और तापमान को देखती हुए मौसम भाग ने यलो अलर्ट ज़ारी किया हुआ है राज में दो मई के बाद गर्मी से थोड़ी रहत देखने को मिल सकती ह मौसम भाग के मुताबिक दो मई के बाद पारा गिर कर 36 डिग्री तक आ सकता है आज की अगर बात करें तो रैज में अधिकतर हिस्सों में अधिकतम तापमान 43 डिग्री रह सकता है तो वही नियून्टम तापमान 28 डिग्री रह सकता है गोरकपुर पहुचे प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी अधितनात ने पहले जनपद में हो रहे विकास एकारियों का निरिक्षड किया इस दोरान उन्होंने सहजनवा के अटल अवासिय विद्याले का निरिक्षड किया जिसके बाद सीम बिच्छा बाइपास पर बन रहे फोर लेन का निरिक्षड करने पहुचे और निरिक्षड के दोरान अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश दिये फर सीदे सीम योगी गोरकनात मंदिर पहुचे और वहाँ बाबा गोरकनात के दर्शन करने के बाद उन्होंने अधिकारियों के साथ बैठ खकी सर आज मैं यहाँ पे प्रिथवी दिवस के उपलक्ष में आई हूँ मैंने आज हमारे स्कूल में यूपे में माफ्याओं के खिलाफ हो रही कारिवाई के बाद बलिया में प्रिशासर ने गरीबों के घर पर ऑद भाद उज़ा दिया रोकर बुरा हाल हो गया जबकि पिडितों का कहना है कि बीना नोटीस के ही उनके घर पर भुलडवजा चला दिया गया और जैसे ही ये मामला विधायक को पताचला विधायक ने तहसलदार को खुली चेतावनी देते हुए कहा कि अगर पूरा मकान गिरा दिया होता तो तहसील में आग लगा देते कि कुछ फर्यादी मेरे पास सुबह आए और उन्होंने ये बताया कि हमारे परदादा ने बिना जानकारी के बिना एक सवर की जमीन होती है हर गाओं में अमूमन होती है वह जमीन ऐसी होती है जहां बच्चे को पहले पुराने जमाने में लोग महिलाएं पैदा करती थी तो उनके परदादा ने जानकारी के अभाव में वहां पर एक मकान बना लिया मकान बना लिया अब जो है जब सारी जानकारियां हो रही है सरकार हमारी बहुत एक्टिव है हर सरकारी जमीन के लिए तो यह पता चला कि उनका वहां मकान बना हुआ है वह बिचारे उनका बंदर क चला दिया उसके घर के उपर जिसमें कुछ उसका हिसा तूट गया और हमारे मुख्यमंत्वी योगी आदेत अनात जी का साफ यह कहना है कि किसी भी गरीब के घर पर या उसके किसी रोजी-रोटी पर आप बुल्डोजर नहीं चला सकते हैं हमारा कुछ पाता नहीं है कुछी से कोई से बात भी चार नहीं है पूलिस कम अच्छो हो आगे पढनक पाल भी आगे हम लोगा कोवर में घूसके हमारा आदमी के मारने लगे तंटा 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 ते बिकलांग आदमी आए बंदर के हटी लगे हम रोडने लगे रोते रोते हमको उनके नहीं जाना की कि हमना दर्वाजा पराइलव के दूर पराइलवा अबरा कित की तरी भी धाई जी आए समरा मकान माचे खबर फिरोजाबाद से हैं जाविकास कर नारकी के उच्वे प्रात्मिक विद्याल जोधरी में बेसिक शक्षा परिशत के अध्यापक सातीन रपाल ने महिला प्रसक्षू के साथ छेड़ चाड़ की जिसके शिकायत पर कारिवाई करते हुए बेसिक शक्षा अधिकारी सब्सक्राइब करते हैं कि रफदारी के लिए टीम गठेट की रही है प्रयास प्यारी है हमारा आवर्शिक विदिक्कारवाई की जाए लिए जौंधरी सेकेंड फिकास कंड नार्थी में एक मामला संज्यान में आया है जिसमें DL8 की प्रिशिक्षिन है नर्वना उनके द सब्सक्राइब करते हैं अब समन्दित प्रिथाना के लिए लिए जारी किया इस कड़ी में और आया एर्वा कटर थाना छेत में शासन के आदेशों के विपरीत लगाएगे लाउट स्पीकर को हटाने का काम शुरू कर दिया गया है इस मामले में जिला प्रिशासन के अधिकारियों ने अपसरों को सरकार के आदेशों का कड़ाई से पालन कराने को कहा है अलिगड के थाना रोरावर छेतर में भीशड गर्मी और रमजवान के महीने में पिछले दो महीने से लोगों को पीने का पानी नहीं मिल रहा है जोसे लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और शिकायत करने के बावजूद भी जब भी पानी की किलत दूर नहीं हो रही है आक रुशिद महिलाओं ने सड़क जाम करती हुए प्रदर्शन शुरू कर दिया जबकि प्रदर्शन के दौरान महिलाओं और पुलीस के बीच काफी नोग जोग हुई इस समस्या का कोई हल नहीं निकला हमने पानी के मारे लगाया यह जाँ यहाँ पानी कल भी लगाया था हमें डिएड महीने से पानी नहीं मिल लेया बिल्कुल भी पानी मिला पलेकर पानी कोई हुटा देते हैं लोग सब वादी पानी सा regarding नहीं हो फरी पानी की परशानी वजू तक को पानी नहीं है हमारे पास पानी नहीं आ रहा है तो पता क्या करें हम इसलिए हमने यहां धनना दिया हमें पानी चाहिए खबर राइबर एली से है जोहागरू बक्षगंधाना च्छेतर के पुराई में एक बेटे ने अपनी ही मा को धारदार हतियार से वार करके मौत के घाट उतार दिया इस पूरे मामले की सूचना पर पहुची पुलिस ने आरोपी को गिरफतार कर दिया और व्रिद्गा के शोग को कबजे में लेकर पुस्ट मॉटम के लिए भेश दिया है पुराई गाओं में गवरी साहू पतनी बलवन साहू जिनकी उम्र लगभग 55 वर्स है उन्हीं का पूत्र नीरज साहू रुपलाला ने फर्सा यानि कुदाल से चेहरे पर आउसर परवार किया है जिससे कि उनकी मिर्टू हो गई है पंशाहत नमा भुटू है अच्छी चीजे भी मिली साफ सफाई की आवशकता है इस तहसील में और जैसा कि मानिय मुख्यमंत्र जी ने भी समय से में निर्देश दिये हैं तो सथकारी प्रांगण है उसमें सफाव सफाई की वेवस्था परियाप्त रहें कुछ हमारी अलिवक्ता गणों ने भी पानी ठीक पीने लाइक में बहुत दूशित पानी है बाहर भी कोई सवक्षित ब्यवस्था नहीं है यहां गाउं से बहुत छोटे लोग करीब लोग आते हैं वह वी सुवे कोतल नहीं ले सकते तो मेरा एक अन्रोध हुंसे है कि अलिगर के कोतवाली खैर छेत्र के पलवल हाईवे पर दिली से मतुरा जा रहे बाइक सवार को बेखाउख फ्लूटेरो ने रास्ता रोक कर लूट की वारदात को अन्जाम दे दिया और मौके से फरार हो गये जिसके बाद पीडिते रहागीरों की मदद से खैर कोतवाली पहुचकर मामले की शिकायत दर्च कराई है वहीं पीडित की शिकायत मिलने पर पुलिस लूटेरों की तलाश में जुट गई है प्राइम टीवी की खबर का हुआ खाससर आपको बता दे की चैनल पर खबर चलने के बाद पत्र वाहक से ज़ाड़ों लगवाने के मामले पर सीडियों ने जाज के आदेश दिया दरसल विभाकिया जाज पत्र वाहन ने खंड विकास अधिकारी पर शोशड का आरोप लगाया था वही पत्र वाहक ने शोशड बंद ना होने पर आत्म हत्या की धंकी भी दी थी जिसके बाद मामले की गंभीरता को देखते हुए सीडियों ने तुरंट कारवाई के आदेश दिये हमेरपूर के गेस्ट हाउस में मिशन शक्ती अभ्यान चलाएगा जिसमें महिलाओं को आत्मने पर बनने के लिए जागरू किया गया पलिस ने जिले के कई गाउ भीडबा़ वाले स्थानों और चौराहों पर चौपा लगा गर महिला पुलिस के जरिये जागरू किया गया इसी क्रब में पुलिस अधिक्षक कमलेश कुमार दिक्षत कहना है कि वो एक ऐसा लॉयन ओर्डर देना चाहते हैं जिसमें रात में भी महिलाएं अकेली खूम सके आज मिशन सक्ती के तहट शहर की संभरांत महिलाओं इस्कूल की बच्चियों के साथ एक कारका मायूद किया गया जिन्हें जागरू किया गया कि अपनी सुरक्षा कैसे करें और पुलिस विभाग को अगर किसी अपनी स्थिति में किनकी नबरों से सूजना दें जिससे की ततकार उनकी सहायता की जा सके सभी द्वारा इस समंद में जानकारी भी में दी गई और सब को अउगत कराया गया और सबने आस्वस्थ भी किया कि भविस्थ में किसी भी तरक की खत्रा आने पर वो ततकाल इंफार्म करेंगी मैंनपुरी में ओनर किलिंग की संसनी खेज वारदात सामने आई है जहां प्रेम विवाह करने पर भाई ने बहन की हत्या कर दी साथी युवती के पती को भी गोली मार दी आरूपी ने चाचा के साथ मिलकर इस वारदात को अंजाम दिया मेडिकल कॉलिज सफ़ाई रेफर किया गया एस पी ने घटना स्थाल का निरिक्षड कर जौन कारी जुटाई और आरूपियों के गिरफतारी के लिए टीमों का गठन कि कि इस घटना को अंजाम देते समय काफी निशन्स तरीके से उस्टिया की गई उसके हस्मेंड को भी गोली मारी गई वह भी जिवन संगर्श कटा है मा को भी इन्होंने गोली मारा बट तमंचे के पड़ समारा आज इस चार अभ्यूप पकरे गया है और दो जैस आप में द और पोरी घटना का वे बिरिन 24 आवर समनों है कि अनावरान करते हुए इनकी कुलेक्तारी समिस्षित किये पोरी टीम को वहारी तरब से 25 निशन्स अब तक की खास ख़बरों में इतना ही देश दुनिया के और ताजों तरीन ख़बरों के लिए देखते रहिए प्राइम ट आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार